नमस्कार and very good afternoon to all of you. Call for care में आप सभी का स्वागत है। चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए हम लोग क्या कुछ नहीं करते। डॉक्टर्स के पास जाते हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट को कंसल्ट करते हैं, अपने Doctor खुद बन जाते हैं, घर में जितनी चीज़ें होती हैं उन सबसे एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं, जो हमें कुछ भी नया बताते हैं उससे भी ट्राई करते हैं, लेकिन फिर भी कभी ना कभी कैसे ना कैसे हम सबने pimples को ज़रूर एक्सपीरियंस किया होता है, वो हमारे फेस पे कैसे भी करके ज़रूर आ जाते हैं। तो इन pimples को जो आपकी खूबसूरती को ख़राब करते हैं, आपकी स्किन को ख़राब करते हैं, और अगर आप pimples की सही तरीके से देखभाल नहीं करते हैं, सही तरीके से उससे डील नहीं करते हैं, तो वो अपने निशान भी छोड़ जाते हैं। किस तरीके से उन pimples को आप डील कर सकते हैं नेचुरल तरीके से, नेचुरोपैथी से के ज़रिए किस तरीके से आप pimples को ख़त्म कर सकते हैं, आज यही बात करेंगे हम Rajni Duggal जी के साथ। रजनी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
हेलो।
रजनी जी कहते हैं कि शायद ही कोई इंसान ऐसा हो जिसने अपने एडोलेसेंट पीरियड में या फिर यंग एज में pimples को एक्सपीरियंस ना किया हो। बहुत ही कम, we should I should say कि बहुत ही लकी लोग होते हैं जिन्होंने एक्सपीरियंस नहीं किया होता। तो ये जो पिंपल जो इतने आम चीज़ होती है, क्या होता है एक्चुअली वो? क्योंकि पिंपल, एक्ने और अलग जो भी मोल्स हमारे चेहरे पर जाते हैं, कई बार हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं।
एक्चुअली क्या है कि pimples को समझना बहुत ज़रूरी है कि जो आपके फेस पर pimples हो रहे हैं, जैसे आपने बोला कि एडोलसेंस में हो रहे हैं, तो उसका कारण है सिंपली हार्मोनल चेंजेस है, जिसकी वजह से हमारे ब्लड में टॉक्सिसिटी के लेवल चेंजेस हो जाते हैं या हार्मोन का सिक्रीशन चेंज हो जाता है, जो कि एक टेम्प्रेरी फेज है।
जी। जी।
उसका आना और चला जाना हमारे एजिंग के साथ रिलेटेड है, यानी कि एडोलसेंस के साथ रिलेटेड है। जैसे जैसे आपके अंदर हार्मोनल बैलेंस होना शुरू हो जाता है, वो अपने आप टेपर ऑफ होने लग जाते हैं। सिर्फ आपको थोड़ी प्रिवेंशंस लेनी पड़ती हैं कि आप उनको स्क्रैच ना करें, उनको तोड़ने की कोशिश ना करें और ना ही कुछ ऐसा हार्श अप्लाई करें कि जिसकी वजह से वहाँ कोई परमानेंट नुकसान हो सके।
जी। जी।
लेकिन अगर pimples हो रहे हैं और लॉन्ग टर्म तक हो रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये ठीक नहीं हो रहे हैं, then is is a time कि आपको ये पता करना है कि ये क्यों हो रहे हैं।
hmm. जी।
Pimples बेसिकली होता क्या है कि आपकी स्किन की जो अपर लेयर है, एपिडर्मल लेयर में जो हमारे पोर्स हैं, जो हमारे स्किन के ऊपर ऑयल ग्लैंड्स के ओपन पोर्स हैं, उन पोर्स में जो इन्फेक्शन हो जाता है सेबेशियस ग्लैंड्स के डक्ट्स में, उस वजह से पस या पॉस्ट्यूल बन जाता है, जो कि पिंपल कहलाता है।
जी। जी।
अपने समय में ये धीरे-धीरे बनता है और शेड ऑफ हो जाता है अगर ये इन्फेक्शन बहुत माइल्ड होता है।
जी।
लेकिन अगर ये इन्फेक्शन ज़्यादा है और कारण थोड़ा डीप रूटेड है तो इट माइट टेक टाइम, जब तक आप उसके कॉज को क्योर नहीं कर देंगे तब तक वो pimples ठीक नहीं होते हैं।
जी। जी। जी।
तो इट्स इंपॉर्टेंट कि आप समझें कि प्रॉब्लम क्या है और तब उसका क्योर करें।
जी, तो जैसे कि रजनी जी ने बताया कि अगर उम्र के साथ आपको pimples हो रहे हैं तो वो उम्र के साथ ही जैसे ही हार्मोनल जो इम्बैलेंस है वो ठीक हो जाता है, उसके साथ-साथ वो pimples चले जाते हैं। लेकिन कई बार देखा गया है कि उम्र के बाद भी आपको pimples होते रहते हैं। इनफैक्ट काफ़ी एज हो जाने के बाद भी कुछ लोग pimples को एक्सपीरियंस करते हैं। तो क्या होती है वो सिचुएशन, कैसे उन लोगों को डील करना चाहिए जिनके साथ एक लंबे समय से pimples चले आ रहे हैं या pimples की प्रॉब्लम हो रही है? एज के साथ तो हमने मान लिया हार्मोनल डिसबैलेंस की वजह से हो गया, लेकिन उसके बाद क्या करना चाहिए?
देखिए, pimples का जो बेसिक रीज़न है, अगर हम बोलते हैं कि आपके स्किन के ऊपर एक तरह का इन्फेक्शन आ रहा है सेबेशियस ग्लैंड्स में, जिसकी वजह से एक्नी हो रहे हैं, तो वो एक एक्सटर्नल रीज़न है कि दिस इज़ हैपनिंग.
जी।
ये हो क्यों रहा है? उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप ये जानें कि आप में ब्लड में किसी तरह की टॉक्सिसिटी का लेवल बढ़ गया है, यानी कि ब्लड में प्योरिटी का लेवल थोड़ा कम हो गए हैं।
जी। जी।
हो सकता है इसका कारण आपका डाइट, आपका लाइफस्टाइल हो, या ये भी पॉसिबल है कि आपने कोई ऐसी मेडिसिन खा ली है जिस वजह से आपका ब्लड की प्योरिटी का लेवल कम हो गया है।
जी।
ऐसे केस में ये ब्लड जब सर्कुलेट करता है तो जैसा आप समझ सकते हैं, face is the mirror of body. जो बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स का लेवल हाई होगा तो फेस के अलग अलग एरिया में वो अलग अलग तरह से नजर आता है।
जी। बिल्कुल।
कभी-कभी तो ऐसा होता है कि pimples जब बहुत बढ़ जाते हैं, इसका एक मेजर रीज़न कॉन्स्टिपेशन भी है।
हम्म। जी।
कई लोगों को कॉन्स्टिपेशन की मेजर प्रॉब्लम्स होती हैं that is related with pimples. तो वो क्या है, एक्सटर्नल कॉजेज रिमूव करते रहते हैं लेकिन कॉन्स्टिपेशन पे ध्यान नहीं देते।
जी। जी।
और ये जो रीज़न है इसकी वजह से जो pimples हैं बढ़ते बढ़ते कई बार आर्म्स तक आ जाते हैं, इवन अपर बैक पे भी आ जाते हैं।
जी। जी।
तो इनका एक्नी का बढ़ जाना अपने आप में एक बहुत ही वरिंग स्टेटस हो जाता है अगर आप उसके कॉज को क्योर नहीं करेंगे।
जी, यानी कि बहुत ज़रूरी है कि उसके कॉज़ को समझा जाए, उसको पकड़ा जाए और उसका इलाज सबसे पहले किया जाए। और जैसे कि हम हमेशा बात करते हैं कि किसी भी तरह की खूबसूरती हो जो बाहरी तौर पर दिखाई दे रही है, वो तभी पॉसिबल हो सकती है जब इंटरनली आपके अंदर जो भी फंक्शंस हैं वो प्रॉपरली हो रहे हैं, आपकी डाइट अच्छी है, आपकी लाइफस्टाइल अच्छी है, आप प्रॉपर नींद ले रहे हैं, आप स्ट्रेस से दूर हैं। ये तमाम चीज़ें, ये तमाम फैक्टर्स मिलकर ही आपको बाहरी तौर पर खूबसूरत बनाते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है, चाहे हम pimples की ही बात क्यों ना करें, सबसे पहले आप ध्यान दीजिए क्या आप सही डाइट ले रहे हैं, ये ध्यान दीजिए क्या आपकी लाइफस्टाइल हेल्दी है, क्या आप रोज़ एक्सरसाइज करते हैं, क्या आपकी नींद पूरी हो रही है, कहीं आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस तो नहीं ले रहे, क्योंकि रिसर्च बताती है कि अगर आप ये तमाम चीज़ें हैं, ये भी आपकी लाइफ में एक इम्बैलेंस हो रहा है तो उसकी वजह से भी pimples हो सकते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं रजनी जी डाइट के बारे में, क्योंकि डाइट किसी भी तरह की परेशानी का एक बहुत बड़ा कॉज हो सकता है, बड़ा फैक्टर हो सकता है। Pimples के लिए डाइट कितनी जिम्मेदार होती है, गलत खान-पान की आदतें कितना ज़्यादा इसको ट्रिगर कर देती है?
बिल्कुल, जो आपकी डाइट है that really plays a very important role.
जी।
अगर आपकी डाइट में बहुत ज़्यादा रिफाइंड प्रोडक्ट्स आप यूज़ कर रहे हैं, यानी कि सिंथेटिक प्रोडक्ट्स ले रहे हैं, या बहुत ज़्यादा over कुक्ड फूड ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा ऑयली फूड ले रहे हैं, ऐसा फूड ले रहे हैं जिससे आपको डायरेक्ट नरिशमेंट नहीं मिलती है।
जी। जी।
इन सब की वजह से क्या होता है कि जो हमारा मेटाबॉलिज्म है उस पर स्ट्रेस आ जाता है और जो फूड हमने किया है वो प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं होता, उसके रेसिड्यूज हमारे सिस्टम में रह जाते हैं।
जी। जी।
इस वजह से जब हमारी ब्लड में टॉक्सिसिटी यानी कि इम्प्योरिटी का बैलेंस बढ़ जाता है, वो एक मेजर रीज़न है pimples का, जिसकी, जिसको हम नॉर्मली नेग्लेक्ट करते हैं।
जी। जी।
तो सबसे पहले अगर हम अंदर से बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने पर ध्यान दें तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कम से कम 10 गिलास पानी ज़रूर पीजिए, बजाय इसके कि आप कोई प्रोसेस्ड वाटर ले रहे हैं, जस्ट गो फॉर वाटर।
जी।
इसके अलावा लेमन जूस बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा कि आप जितना ज़्यादा नींबू का सेवन करते जाएंगे उतना उतना टॉक्सिसिटी आपकी बॉडी में से यानी कि इम्प्योरिटी कम होती जाएगी।
जी। जी। जी।
साथ में अगर एक मेजर रीज़न है आपका कॉन्स्टिपेशन, आपका स्टमक क्लियर नहीं हो रहा है और इट्स अ क्रॉनिक स्टेटस, यानी कि over द टाइम ये बिल्डअप हो जाता है।
जी।
जैसे आपके पास टाइम ही नहीं है इस प्रॉब्लम को दूर करने का, तो एक्सटर्नल पैक्स वो उतना इफेक्टिव नहीं होंगे, पिंपल सूखेगा, दूसरी जगह बन जाएगा और स्कार भी छोड़ के जाएगा।
हम्म। जी। जी।
तो एक ये बहुत बड़ा रीज़न है।
जी।
तो कॉन्स्टिपेशन को क्योर करने के लिए आप जो पॉसिबल रेमेडीज़ हैं, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को खाना, सैलड्स को ज़्यादा से ज़्यादा खाना और किसी भी ऐसे चीज़ को कंबाइन नहीं करना जिनका कॉम्बिनेशन अपने आप में एक रॉन्ग डाइट का कॉम्बिनेशन बन जाता है।
जी। हम्म। जी। जी।
तो इस तरह का चीज़ों का ध्यान रखने से आपको इंटरनली बॉडी को डिटॉक्स करने में हेल्प मिलेगी और pimples को आप बिल्कुल रूट कॉज से ख़त्म कर पाएंगे।
जी। बिल्कुल, तो बहुत ज़रूरी है जैसे कि रजनी जी ने बताया है कि बहुत ज़्यादा over कुक्ड फूड का इस्तेमाल ना करें, बहुत ज़्यादा ऑयली फूड का इस्तेमाल ना करें। इस बात का भी ध्यान रखें कि पानी, नॉर्मल जो पानी होता है उसका इंटेक आपकी बॉडी में सही हो रहा है या नहीं हो रहा, आपकी जो डाइट है वो प्रॉपर है या नहीं। साथ ही साथ अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है तो वो बहुत मेजर फैक्टर हो सकता है pimples का, यानी कि बहुत ज़रूरी है कि आप सिर्फ ऊपरी तौर पर ही मेहनत मशक्क़त ना करते रहें, थोड़ी सी मेहनत इंटरनली भी करें, थोड़ी सी अपनी डाइट को रेगुलेट करने की कोशिश करें, पानी का इंटेक ज़्यादा करें और अगर कॉन्स्टिपेशन जैसी कोई भी प्रॉब्लम है तो पहले उसे वक्त दें। अगर आप उसे ठीक कर लेते हैं तो pimples भी अपने आप ही ठीक हो जाएंगे। अभी प्रोग्राम में वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फिर लौटेंगे और तब बात करेंगे कि अगर कैसे भी करके आपको pimples हो गए हैं तो उन्हें किस तरीके से नेचुरोपैथी के ज़रिए आप ठीक कर सकते हैं, किस तरीके से आप उन्हें इस तरीके से डील कर सकते हैं कि वो जो आपके pimples है वो स्कार ना छोड़ के जाए, बहुत ही आसानी से आपकी ज़िंदगी से बाय कह के चले जाए। तो इसके लिए अभी हम रुकते हैं ब्रेक के लिए, फिर करेंगे आपसे मुलाकात।
क्या कभी आप लोगों ने नोटिस किया है जब आपके एग्जाम्स होते थे तो एकदम से pimples बहुत ज़्यादा आपके फेस पे आ जाते थे? ऑफिस में कोई अ, किसी काम का प्रेशर होता था तो आपको लगता था कि अरे pimples बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। जी हाँ, स्ट्रेस एक बहुत बड़ा कारण होता है pimples का। अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं या आपकी नींद पूरी नहीं होती तो भी pimples आपको बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। इसलिए ये कोशिश कीजिए कि स्ट्रेस को अपनी लाइफ से दूर रखिए। स्ट्रेस ना सिर्फ pimples बल्कि और भी बहुत सारी बीमारियों को न्योता देता है। तो खुश रहिए ताकि आपकी स्किन, आपकी बॉडी, आपकी health वो भी हैप्पी रहे। क्या कहेंगे आप स्ट्रेस के बारे में? स्ट्रेस कितना बड़ा फैक्टर होता है pimples के लिए, कितना ज़रूरी होता है स्ट्रेस फ्री लाइफ रखें हमारे ताकि ना pimples हो ना और भी कोई बीमारी।
देखिए, अगर स्ट्रेस होता है, एक नॉर्मल फैक्टर है। आप देखिए कभी आपको टेंशन हो तो भूख नहीं लगती है।
जी।
तो सिंपल एज that कि आपकी लाइफ में अगर स्ट्रेस है तो उसका इफेक्ट हमारे डाइजेस्टिव जूसेस पे पड़ता है।
जी।
तो ड्यूरिंग स्ट्रेस आपने जो भी खाया उसमें आपके डाइजेस्टिव जूसेस ने उतना ज़्यादा रोल प्ले नहीं करा, तो एज अ रिजल्ट जो आपने खाया भी है वो कितना भी हेल्दी है वो डाइजेस्ट नहीं हुआ और वो हमारी बॉडी में as it is as a residue रह गया, जिसकी वजह से pimples एक बहुत बड़ा रिजल्ट के रूप में आएंगे।
जी। जी।
तो इस तरह से स्ट्रेस डायरेक्टली हमारा, क्योंकि डाइजेशन सिस्टम को खराब करता है, तो stress is very very important factor pimples को बनाने में।
जी। बिल्कुल, तो यानी कि अ, जो सार है इस बात का वो ये है कि अगर आप पिंपल से दूर रहना चाहते हैं तो स्ट्रेस से भी दूर रहने की कोशिश कीजिए। रजनी जी, जैसे कि हमने बात की थी कि pimples जो हमारे अ, स्किन पे पोर्स होते हैं, जब वो ब्लॉक हो जाते हैं pimples की फॉर्मेशन होना शुरू हो जाता है। तो चलिए इसी से शुरुआत करते हैं कि पोर्स की क्लीनिंग कितनी ज़रूरी होती है, स्किन की क्लीनिंग कितनी ज़रूरी होती है और किस तरीके से करनी चाहिए ताकि pimples इनकी फॉर्मेशन ना हो पाए।
देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट है कि अगर pimples हो रहे हैं तो आपने बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ों का अप्लाई एप्लीकेशन अपने फेस पर नहीं करना। मान लीजिए आप मेकअप लगा रहे हैं, मेक श्योर कि आपका जो मेकअप है वो प्रॉपरली रिमूव हो जाना चाहिए।
जी। जी।
यानी कि अगर आपने ओवरनाइट अपने फेस पर मेकअप लगाकर आप सो गए हैं, उस वजह से क्या है कि वो पोर्स बंद हो जाएंगे और जो सिक्रीशन है सीबम का उसमें इन्फेक्शन आ सकता है।
जी। हम्म। जी।
वो एक बहुत बड़ा एक्सटर्नल रीज़न है कि हमने अपनी स्किन को साफ नहीं रखा।
जी।
और makeup being a very very big deal, क्योंकि आजकल ये जैसे शादियों में जाते हैं एंड रात को आकर थक गए, सो गए और क्लिनजिंग नहीं किया, दैट इज़ अनदर रीज़न कि pimples हो सकते हैं, यानी कि एक्सटर्नली आपने पोर्स को बंद कर दिया।
जी। जी। जी।
इसके अलावा अगर हमारे डेली रूटीन में हमने अपनी स्किन को प्रॉपर क्लीन नहीं किया तो भी pimples एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम लेके आ सकते हैं।
जी। जी, तो नेचुरल तरीके से कैसे क्लींजिंग टोनिंग की क्लीनिंग, क्लींजिंग, टोनिंग ये जो एक प्रॉपर आपकी साइकिल है उसको कैसे आप फॉलो कर सकते हैं? नेचुरल क्या तरीके हो सकते हैं, घर के ऐसे कौन सी चीज़ें हो सकती हैं जिसका इस्तेमाल किया जा सकता है?
देखिए, अगर आपके पिंपल प्रोन स्किन है, यानी pimples आते रहते हैं ऑफ ऑन, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट जो प्रोडक्ट आपको यूज़ करना है वो है नीम।
हम्म। जी।
आप नीम की पत्तियां ले लीजिए और उसका पानी बॉयल कर लीजिए अच्छी तरह से।
जी।
अब उस पानी को छानकर आप अपने पास फ्रिज में रख सकते हैं और इस पानी को एज अ टॉनिक इस्तेमाल कीजिए तो भी अच्छा है, और अदरवाइज आप जो फेस पैक फेस पर लगाते हैं उसमें आप सिर्फ मुल्तानी मिट्टी में नीम का जो आपने पानी बनाकर रखा है उसकी पेस्ट बनाई है और उसको यूज़ करिए ऑल्टरनेट डेज पे, तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके जो pimples है वो कम होने शुरू हो गए हैं।
जी। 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 जी।
लेकिन क्योंकि हम फेस पैक रिकमेंड नहीं करते रोज़ लगाना, तो इट्स बेटर कि आपका जो नीम का पानी आपने बनाया है और साथ साथ में थोड़ा गुलाब जल, उसको इक्वल क्वांटिटीज़ में मिक्स कर लीजिए और उसको एज ए क्लेंजर यूज़ करें, यानी कि आपने फेस उससे साफ करना है, वो आपकी स्किन को टोन भी बहुत अच्छा करेगा।
जी। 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 जी।
आप देखेंगे कि धीरे धीरे pimples जो हैं आपके टेपर ऑफ होना शुरू हो गए हैं, क्योंकि नीम एक बहुत अच्छा एंटीसेप्टिक है और pimples को बनने से रोकता है।
जी। जी।
वेयर एज अगर आपको लगता है कोई बहुत बड़ा पस वाला पिंपल बन चुका है, पॉस्ट्यूल बन चुका है, यानी कि pimples जो हैं वो काफ़ी समय तक नहीं जा रहे हैं, तो सिंपल आपने नीम के पत्ते और तुलसी के पत्ते इनको पल्प फॉर्म में बना लीजिए और apply it on the affected area जहां पर pimples की जो डेंसिटी है बहुत ज़्यादा है।
जी। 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 जी।
आप उसको अगर रेगुलरली भी लगाएंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा।
जी।
रिमूव करने के बाद just apply a single drop of almond oil so that skin पर ड्राइनेस ना आए।
जी।
आप देखेंगे धीरे धीरे इसका इफेक्ट आपको स्किन पर महसूस होने लगेगा।
बिल्कुल, तो जैसे कि रजनी जी ने बताया कि अगर पिंपल प्रोन आपकी स्किन है तो किस तरीके से आपको क्लेंजिंग करनी चाहिए, किस तरीके से टोनिंग करनी चाहिए। फेस पैक का इस्तेमाल करें, लेकिन रोज़ फेस पैक का इस्तेमाल करना रिकमेंड नहीं किया जाता है, तो उस बारे में भी ध्यान रखें। रजनी जी, ये तो हमने बात की क्लेंजिंग की, टोनिंग की, और किस तरीके से हम अपनी स्किन को पिंपल से बचा सकते हैं, किस तरीके से we can make it sure कि pimples हमारे स्किन पे हो ही ना। अगर आपको रोज़ मेकअप लगाना है, आप इस तरह के फील्ड में हैं, या फिर आपको बहुत घंटे बाहर रहना है जहां धूल और मिट्टी आपकी स्किन को ख़राब कर सकती है, पोर्स को ब्लॉक कर सकती है, तो किस तरह के प्रिवेंटिव मेजर्स आप ले सकते हैं ताकि pimples ना हो?
देखिए, pimples को प्रिवेंट करने के लिए, pimples ज़्यादातर उस स्किन पर आते हैं जहां पर pimples की डेंसिटी बढ़ने के लिए ओपन पोर्स की प्रेजेंस भी ज़्यादा होती है।
जी। जी।
इन दैट केस आपने रेगुलरली अपनी स्किन के ओपन पोर्स का ध्यान ज़रूर रखना है। मान लीजिए अगर pimples नहीं है और सिर्फ ओपन पोर्स हैं तो सिंपली टमाटर के जूस को आप अपनी स्किन पर अप्लाई करें तो देखेंगे कि धीरे धीरे आपके स्किन के ऊपर जो ओपन पोर्स हैं वो काफ़ी हद तक कम हो गए हैं।
जी। हम्म। जी। जी। जी।
इसके अलावा अगर आपको ये लगता है कि आपने धूप में बाहर जाना है तो एज ए प्रोटेक्शन आप अपने फेस पर एलोवेरा जेल लगा सकते हैं।
जी।
एलोवेरा जेल एक ऐसा प्रोडक्ट है कि अगर आप धूप में जाने से पहले अपनी स्किन पर लगाते हैं तो वो पॉल्यूशन के और डस्ट के जो पार्टिकल्स हैं उनको स्किन के पोर्स में पेनिट्रेट होने से बचाएगा और एज ए रिजल्ट आपके pimples नहीं बनेंगे।
जी। जी।
और फर्स्ट थिंग is कि जैसे ही आप घर में आते हैं सबसे पहले आप अपनी स्किन को अच्छे से साफ कीजिए।
जी।
You can use a neem soap also if you want, और नीम के पानी का ही ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें।
ji. जी।
आप देखेंगे कि आपने इतनी भी प्रिवेंशन अगर लेनी शुरू करी है तो जो नए pimples रेगुलरली आपकी स्किन पर आ रहे हैं वो नहीं बनेंगे।
जी। बिल्कुल।
नहाते हुए भी अगर पानी में थोड़ा सा आप नीम का पानी डाल लेते हैं या फ्रेश नीम की पत्तियां डाल लेते हैं तो अगर आपकी बॉडी पे भी pimples आ रहे हैं आप उनको भी प्रिवेंट कर पाएंगे।
जी। हम्म। बिल्कुल, और नीम क्योंकि एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं उसमें, तो आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा रहता है। और aloe vera juice, aloe vera gel जैसे कि रजनी जी ने बताया, अगर अगर आप उसको अप्लाई करके बाहर जाते हैं तो ये आपके जो पोर्स हैं उसके अंदर बिल्कुल भी गंदगी नहीं जमती है और जो pimples होने की संभावना है वो काफ़ी कम हो जाती है। लेकिन अगर कभी आपको पिंपल हो गया है और आपके लिए कोई बहुत ही स्पेशल डे है, आपको कहीं जाना है, तो क्या कोई ऐसा तरीका हो सकता है जिससे एक दिन में, एक रात में आपको पिंपल गायब हो जाए? ये जानेंगे हम रजनी जी से, मगर इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर से कॉल फॉर केयर में आप सभी का स्वागत है। कॉल फॉर केयर में आज हम बात कर रहे हैं pimples की समस्या के बारे में। और ब्रेक पे जाने से पहले मैंने ये टीज किया था कि किस तरीके से हम कोई ऐसा उपाय कर सकते हैं, क्या कोई ऐसा जादुई टिप होता है जिसको अगर हम फॉलो करें तो एक दिन में, एक रात में हमारा पिंपल गायब हो जाए, ताकि हम तैयार हो पाए अपने स्पेशल डे के लिए। क्या कहती हैं रजनी जी, बहुत बार होता है हमें किसी फंक्शन में जाना होता है, किसी मीटिंग में जाना होता है, कोई भी स्पेशल दिन होता है और एकदम से एक पिंपल नज़र आ जाता है और लगता है कि गॉड, इसने हमारा पूरा दिन खराब कर दिया। तो क्या उस पिंपल को एक दिन एक रात में ठीक किया जा सकता है? क्या कोई जादू की छड़ी हो सकती है उसके लिए?
बिल्कुल हो सकती है। नेचुरोपैथी में, नेचुरल प्रोडक्ट्स में इतनी ज़्यादा वैरायटी है अवेलेबल जो हम pimples को डील करने के लिए यूज़ कर सकते हैं and they are very very effective.
जी।
लेकिन ये जो प्रोडक्ट्स हम बताने जा रहे हैं, आप इसको जब इस्तेमाल करें तो याद रखें, क्योंकि ये एक बहुत इमरजेंसी में यूज़ करने वाली चीज़ है, तो इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल ना करें।
जी।
आप तब इस्तेमाल करें जो आपको एसओएस में काम आ जाता है।
जी।
मान लीजिए आपका कोई पस वाला पॉस्ट्यूल बन गया है, तो उसको अगर आप बहुत जल्दी रिमूव करना चाहते हैं तो एक चुटकी काली मिर्च लीजिए और आप उसका पेस्ट बना लीजिए थोड़ा सा, और उसी को सिर्फ आपने सिंपली मुल्तानी मिट्टी में मिक्स करना है, एक चुटकी, यानी कि सिर्फ उतने एरिया के लिए जहां पर पिंपल है।
जी। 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 जी।
तो जितना आपने काली मिर्च लिया उतना मुल्तानी मिट्टी लिया और उसको नीम के पानी में पेस्ट बनाकर अगर आप उस पिंपल पर लगाते हैं तो वो शेड ऑफ हो जाएगा।
जी। जी।
ऑल्टरनेटिवली आपको लग रहा है कि वो दो तीन दिन से बन रहा है और जल्दी ख़त्म करना है, तो आपको जायफल लेना है और जायफल को थोड़ा सा पीस लेना है and that is the best remedy आपके pimples को जल्दी से जल्दी सुखाने के लिए।
जी। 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 जी।
और लास्ट में एक और टिप देती हूँ कि अगर आपका पिंपल वाकई ही आपको परेशान कर रहा है तो सिंपली आपने नींबू का रस लेना है और आप उस नींबू के रस को किसी कॉटन बड के साथ उस एरिया में अप्लाई कर दीजिए।
जी। हम्म। जी।
ये आप दिन में भी कर सकते हैं बिकॉज बाकी चीज़ें तो नज़र आएंगी, वो नज़र नहीं आएगा।
जी। जी। जी।
तो इन एन इमरजेंसी आप प्लेन लेमन जूस को भी पिंपल पर लगाकर उसको ख़त्म कर सकते हैं।
जी।
इन केस वो बहुत जलन कर रहा है तो आप उसकी पेस्ट मुल्तानी मिट्टी में बनाकर लगा सकते हैं। ये थोड़े से इरिटेटिंग है, दिस इज इमरजेंसी.
बिल्कुल, लेकिन ये इमरजेंसी जी, बिल्कुल।
आप इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल ना करें और सिर्फ इमरजेंसीज में इस्तेमाल करें एंड सबसे इम्पॉर्टेंट पूरे फेस पे ना लगाएं बिकॉज इसमें जलन हो सकती है।
हम्म। जी।
ये सिर्फ उस पस को सुखाने के लिए हम यूज़ करेंगे जो पिंपल के अंदर है और वो जल्दी सूख जाए।
जी। बिल्कुल, तो रजनी जी ने हमें वो जादुई टिप्स दिए हैं जिससे एक दिन में, एक रात में आप अपने पिंपल के साथ डील कर सकते हैं, अपने स्पेशल डे के लिए तैयार हो सकते हैं। लेकिन ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि ये जो टिप्स हैं, ये जो नुस्खे हैं, सिर्फ इमरजेंसी के लिए हैं, इसलिए अगर आप रेगुलरली इसका इस्तेमाल करेंगे तो हो सकता है कोई और इसका साइड इफेक्ट आपको नज़र आए। रजनी जी, बहुत बार देखा गया है कि पहले ब्लैक हेड फॉर्मेशन होती है और उसके बाद पिंपल का फॉर्मेशन होता है, जो अपने आप में डबल प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हो जाती है। तो किस तरीके से ब्लैक हेड और पिंपल के जो फॉर्मेशन होते हैं इनको रोका जा सकता है, किस तरीके से हम अपनी स्किन को क्लीन कर सकते हैं?
देखिए, जो पिंपल्स के बीच में ब्लैक हेड प्रेजेंट होते हैं, हमें कभी भी उसको एक्सट्रैक्ट नहीं करना चाहिए, बिकॉज़ जैसे ही हमने उसमें एक्सट्रैक्शन किया तो वहाँ पर पिंपल का जो पिट है, यानी कि जहाँ पर पोस्ट एक्नी स्कार है, वो बहुत डीप रह जाएगा।
जी। जी। हम्म। जी।
सबसे पहले हमने उस पस को सुखाने के लिए नीम का पैक या तुलसी के पैक का इस्तेमाल करना है।
जी।
इनफैक्ट अगर आप ब्लैक हेड्स के साथ डील करना चाह रहे हैं तो आप तुलसी की पत्तियों में थोड़े से पुदीने की पत्ती, यानी कि पुदीने की पत्तियों का जो पल्प है वो भी बहुत अच्छा है आपके पिंपल्स और ब्लैकहेड्स की प्रॉब्लम को डील करने के लिए।
जी। जी। जी।
रेगुलरली तीन चार दिन आप रेगुलरली इसको सिर्फ इफेक्टेड एरिया पे लगाएं इस पल्प को।
जी। हम्म।
जब वो पस सूख जाती है और सिर्फ ब्लैक हेड विजिबल होता है, उसके बाद आपने इसको ऑरेंज पील पाउडर के स्क्रब में थोड़ा सा रक्त चंदन का बुरादा मिक्स करना है और उसको एज एन एक्सफोलिएटर यूज करना है नीम के पानी के साथ।
जी। जी। जी।
यानी कि जब आपका पिंपल सूख चुका है सिर्फ तभी इस स्क्रब का इस्तेमाल करना है।
जी। जी।
याद रखिए, अगर आपके फेस के ऊपर पिंपल्स हैं आप कभी भी स्क्रब का इस्तेमाल ना करें जब तक आपके पिंपल्स सूख नहीं जाते हैं।
जी। जी।
जब तक
यानी कि बहुत ज़रूरी है कि अगर फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स हैं, स्क्रब का इस्तेमाल ना करें और पिंपल्स के साथ अगर ब्लैक हेड्स भी हो गए हैं तो उन्हें एक्सट्रैक्ट करने की बिल्कुल कोशिश ना करें, स्कार बन सकता है, बार-बार पिंपल हो सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है पहले पिंपल को ड्राई करने की कोशिश कीजिए और फिर आप अपने ब्लैक हेड्स के साथ डील कीजिए। लेकिन रजनी जी, हमने देखा है कभी भी ब्यूटी की कोई बात होती है तो बहुत सारी, आप चाहें चाहें मांगे या ना मांगे, बहुत सारी advise आपके पास आ जाती हैं। ऐसे में बहुत सारे मिथ्स हमारे साथ जुड़ जाते हैं जो कि कई बार मिथ्स होते हैं, कई बार एक्चुअल में फैक्ट्स होते हैं। पिंपल्स के जो डील करने की तरीके हैं उसके साथ भी बहुत सारे मिथ्स या बहुत सारे फैक्ट्स जुड़े हुए हैं। कहते हैं कि अगर आप टूथपेस्ट उस पर लगाते हैं, कहते हैं अगर आप अपना सलाइवा उस पर लगाते हैं तो भी पिंपल्स ठीक हो जाते हैं। Is it true और it is just a myth?
सी जहाँ तक सलाइवा की बात है तो आपको मालूम है हमारे जो सलाइवा है उसमें एक्चुअली एंटी बैक्टीरियल क्वालिटीज़ होती हैं।
Ji. Ji.
तो जब मॉर्निंग में आप सुबह उठते हैं उस टाइम पर उसका कंटेंट जो होता है एक्चुअली एक एंटी बैक्टीरियल जूस का काम करता है।
Ji.
तो वो सच है, अगर आप उसको यूज़ करते हैं और आप रात को ब्रश करके सोए हैं तो दैट कैन बी इफ़ेक्टिव.
Ji.
लेकिन जहाँ तक आप टूथपेस्ट का बात करते हैं तो टूथपेस्ट एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि सिंथेटिक है, उससे पिंपल सूख सकता है, लेकिन जो पोस्ट एक्नी स्कार है वो हो सकता है रेड हो जाए और उसके कारण परेशानी हो।
जी। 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 जी।
तो नेचुरल अगर सलाइवा है और उसके हम इस्तेमाल की बात करते हैं तो वो एक लॉजिकल रीज़न है, लेकिन जो आपकी टूथपेस्ट वाली बात है उसमें वो ड्राइंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इसको हम यूज़ करते हैं, लेकिन आफ्टर इफेक्ट कई बार हार्मफुल हो सकता है।
जी। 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 जी, यानी कि मिथ्स और फैक्ट्स दोनों ही जुड़े हुए हैं। और जैसे कि रजनी जी ने बताया कि सलाइवा एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके पिंपल के लिए क्योंकि उसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, लेकिन टूथपेस्ट क्योंकि सिंथेटिक होता है तो इसके इस्तेमाल से बचना चाहिए। संक्षेप में आपसे आखिर में यही जानना चाहूँगी, बहुत शॉर्ट में जानना चाहूँगी कि वो पिंपल जो स्कार छोड़ जाते हैं उनसे कैसे डील करें, उन स्कार्स को कैसे दूर कर सकते हैं, बहुत ही संक्षिप्त में।
स्कार्स जो होते हैं उनकी डीलिंग सिर्फ तब शुरू करें जब आपके पिंपल्स पूरी तरह से सूख चुके हैं। एक हफ्ते में आपने सिर्फ एक बार स्क्रब का इस्तेमाल करना है स्कार्स वाले एरिया में और आप उसको धीरे-धीरे एक्सफोलिएट करते हुए निकाल दीजिए।
जी।
और जो आपने स्कार को दूर करने के लिए स्क्रब यूज़ करना है उसके इंग्रेडिएंट्स इक्वल रेशियो में लेने हैं।
जी।
आपने लेमन पील पाउडर, साथ में संदल पाउडर और थोड़ा सा नीम पाउडर, इन पाउडर्स को मिक्स कर लीजिए नीम वाटर में और गुलाब जल में और आप पूरे फेस पर लगा दीजिए और धीरे-धीरे स्क्रब करते हुए वॉश कर दीजिए।
जी। जी। हम्म।
इसको सुखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप देखेंगे धीरे-धीरे आपके स्कार्स खत्म हो रहे हैं।
जी। तो चलिए, thank you so very much, आपने बहुत अच्छे टिप्स, बहुत सारी अच्छी बातें हमारे साथ शेयर की, पिंपल्स को डील करने के बहुत सारे तरीके बताए, इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
You welcome.